जय माता दी, welcome to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी सोमवार के व्रत में चूरमा का प्रसाद कैसे बनाया जाता है। सावन के महीने में चूरमा का प्रसाद शंकर भगवान को चढ़ाया जाता है। कोई भी मांगलिक अवसर हो, सावन में शिव जी का व्रत हो, सोलह सोमवार के व्रत हो, इस तरह से, या आप मंगलवार के व्रत करते हैं, सुंदरकांड का पाठ करते हैं, तो हनुमान जी महाराज को भी ये भोग लगा सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि प्रसाद को हमें कैसे बनाना है। हम एक परात लेंगे और उसमें हम गेहूं का आटा लेंगे। गेहूं का आटा हम एक कप लेंगे। अगर हमारा आटा ज़्यादा बारीक है तो आप इसमें सूजी भी डाल सकते हैं। सूजी ऑप्शनल है। इलायची के दाने ले सकते हैं, बारीक कटे हुए थोड़े से मनपसंद के ड्राई फ्रूट ले सकते हैं और हमें इसमें लेना होगा गुड़ या देसी खांड। तो ये देखिए, मैंने एक कप गेहूं का आटा लिया है, उसमें आधा कप देसी घी डालेंगे और इसको बहुत अच्छी तरह से मिलाएंगे। ये प्रसाद मीठा बनेगा, इसलिए हम इसको दूध से मलेंगे। अगर हम नमक पारे बनाते हैं तो उसमें दही डालते हैं, क्योंकि दही के साथ नमक डाला जाता है और दूध के साथ नमक नहीं डाला जाता है। जब नमकीन बनाते हैं तब हम इसमें दही डालते हैं। तो हम जब ये प्रसाद बनाएंगे तो भग, शंकर भगवान का हमें ओम नमः शिवाय मंत्र बोलते रहना चाहिए, हमारा प्रसाद अमृत हो जाता है। अब हम इसको थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर सख्त आटा गूंदेंगे। जैसे पूड़ी का आटा लगाते हैं वैसा ही हम इसको लगाएंगे। ये देखिए, आप इसको बहुत अच्छे से मलिए और ये बहुत जल्दी मल जाता है। इतनी रख आप कहीं लंबी यात्रा पर जा रहे हैं तो ये प्रसाद बनाकर ले जा सकते हैं। आप स्वयं भी खा सकते हैं, भगवान का भोग भी लगा सकते हैं। इससे प्रसाद की ना काफ़ी सेल्फ लाइफ होती है, ये जल्दी से ख़राब नहीं होता है। तो ये मीठा प्रसाद बनता है। और ये ये देखिए आटा बिल्कुल बनकर मैं आपको बहुत अच्छे से दिखा रही हूँ कि कैसे आप बना सकते हैं। ये प्रसाद जो हमारी बहन बेटियाँ बाहर रहती हैं, जॉब करती हैं और कहीं हॉस्टल में रहती हैं, पीजी रहती हैं, सोमवार का व्रत करती हैं, तो उनको प्रसाद की बड़ी दिक्कत होती है कि क्या बनाना है। तो मैं उनके लिए बता रही हूँ कि आप बिना मिक्सी के घर पर ही ये प्रसाद कैसे बना सकती हैं। उनके पास मिक्सी, वॉशिंग मशीन जैसे सारी सुविधाएं नहीं होती हैं, पीजी रहती हैं या हॉस्ट कहीं भी हॉस्टल में हैं, तो वो इस तरह से प्रसाद बनाएं। तो ये आटा मलने के बाद इससे मुट्ठियाँ बना लेंगे और इनको भी आप ऐसे ही डायरेक्ट घी में सेक सकते हैं बहुत लो फ्लेम पर, और उनको पीस दीजिए मिक्सी में। तो अब मैं क्योंकि बिना मिक्सी के बता रही हूँ तो इस तरह से हम छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे और उनकी फिर हम पूड़ी बनाएंगे। बहन बेटियों के लिए है जो सर्विस करती हैं, जो वर्किंग है, जिनके पास टाइम नहीं है, वो इस तरह से बना सकती हैं, इकट्ठा बनाकर भी रख सकते हैं। एक क्वेश्चन आया था कि क्या हम ये वाला प्रसाद इकट्ठा बनाकर रख सकते हैं? तो जी हाँ, आप ये प्रसाद इकट्ठा बनाकर रख लीजिए और उसमें से थोड़ा-थोड़ा रोज़ एक कटोरी प्रसाद लेकर भगवान का भोग लगाइए और आप परिवार सहित खा सकते हैं। आप ये प्रसाद हनुमान जी महाराज के लिए बना सकते हैं।
जब गणेश चतुर्थी आती है तो आप ये प्रसाद के लड्डू गणेश जी महाराज के लिए भी बना सकती हैं। तो मैं आपको बता रही हूँ कि ये वाले जो प्रसाद होता है इसे बनाने का आसान तरीका। अब हमने कढ़ाई में घी डालकर उसको गर्म होने रख दिया है। हमारा घी गर्म हो गया देखिए। अब हम इसमें पूड़ी डाल दी है। इसको लो फ्लेम पर हम सेकेंगे और जब तक हम अपनी और पूड़ियाँ भी बनाकर रख लेंगे। ये देखिए पूड़ी बनकर तैयार हो गई है। आप इसकी तवा गरम करके तवे पर रोटी या पराठा भी बना सकते हैं, उसके साथ भी परा ये प्रसाद बहुत स्वाद लगता है। ऐसे ही पराठा जब बना लेते हैं तो मीठा रोट बन जाता है। जैसे हमने दूध में मला था तो हम चीनी को दूध में घोल लेते हैं, शक्कर को, और उसके साथ आटा मल लेते हैं, फिर उसका पराठा बना देते हैं तो वो रोट बन जाता है, हनुमान जी महाराज का रोट चढ़ता है। तो ये जो मैं आपको प्रसाद बता रही हूँ, ये जो सवामणी चढ़ती है हनुमान जी की, महाराज की, जो हम कोई प्रसाद बोल लेते हैं कि सवामणी चढ़ाएंगे, तो उसमें आप इसी तरह से ये प्रसाद बना सकते हैं। सवामणी का प्रसाद भी बिल्कुल इसी तरह से बनता है। खूब घी पड़ता है उसमें। आप सूजी मैदा मिला सकते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैं खाली आटे से ही बता रही हूँ क्योंकि मैंने कहीं पढ़ा था कि हमें व्रत में एक ही अन्न खाना चाहिए, दो तीन तरह के अन्न नहीं खाने चाहिए। तो ये देखिए आप इस तरह से एक बड़ा सा पराठा रोटी बेलकर उसको इस तरह से काट लीजिए छोटे टुकड़ों में, जैसे नमक पारे बनाते हैं। ये भी आप लो फ्लेम पर सेक सकते हैं। यानी मैं आपको दो तीन तरीके से प्रसाद बनाना बता रही हूँ, जो आपको सुविधा लगे आप इसी तरह से प्रसाद बनाइएगा। आप कभी भी सोलह सोमवार के व्रत रखते हैं तो इसी तरह से प्रसाद बनाकर भगवान को चढ़ा दीजिए और आप स्वयं भी खा लीजिए। इस प्रसाद को सोलह सोमवार के व्रत में तीन हिस्सों में बनाया जाता है। बड़े बड़े तीन लड्डू बना लीजिए, एक आपको शिवजी भगवान पर चढ़ाना है, एक नंदी जी महाराज को खिलाना है और एक लड्डू आप खुद खा लीजिए। नंदी महाराज नहीं मिलते हैं, घर के आसपास नहीं है, तो आप प्रसाद भी बांट सकते हैं। तो आप ये देखिए बिल्कुल लाल लाल सेकने हैं हमें, एकदम चित्तेदार, ऐसे कच्चा नहीं रहना चाहिए इसको, प्रसाद फिर इतना टेस्टी नहीं बनेगा। बिल्कुल लाल लाल सेक लीजिए और थोड़ा थोड़ा आप जब ये ठंडा हो जाएगा तो आप इनको मिक्सी में पीस सकती हैं। मैं आपको बिना मिक्सी के ही बताऊंगी। मिक्सर ग्राइंडर में आप डालकर इसको भी पीस पाउडर बना सकते हैं। इलायची के दाने, ड्राई फ्रूट सब आप उसमें डालकर पीस सकते हैं और थोड़ा घी मिला दीजिए। लेकिन ये देखिए मेरा तरीका ऐसा है कि बेलन से हम इसको इस तरह से बेलेंगे और ये बिल्कुल चूरमा बन जाएगा। बहुत आसान तरीके से, बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगती है और बहुत ही अच्छा चूरा बनकर तैयार हो जाता है। दो से तीन मिनट से पहले ही ये प्रसाद आपका बनकर तैयार हो जाएगा। तो अब आपको प्रसाद बनाने के लिए ग्राइंडर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए, और जो हमने अभी नमक पारे की तरह जो छोटे छोटे टुकड़े फ्राई किए थे वो भी बिल्कुल ऐसी तरह से चूरा बन जाएगा। ये देखिए कितना बढ़िया चूरमा बनकर तैयार होने वाला है भगवान जी के प्रसाद का। इसी तरह से आप कोई भी मांगलिक शुभ अवसर होते हैं, कोई भी कार्यक्रम करते हैं, आप आप बाज़ार से लड्डू या बूंदी लाना नहीं चाहते, हनुमान जी महाराज की पूजा करते हैं, तब भी आप इसी तरह से प्रसाद बना लीजिए, सबको बांट दीजिए। छोटे छोटे लड्डू बना लीजिए, क्योंकि बच्चे होते हैं बहुत सारे, प्रसाद बांटना पड़ता है, तो आप इसके छोटे छोटे लड्डू बना लीजिए। तो मैं आपको बहुत सरल तरीके से प्रसाद बनाना सिखा रही हूँ और इस तरह से बनाया गया चूरमा भोग प्रसाद भगवान शिव जी को बहुत पसंद है। हनुमान जी महाराज को भी खीर चूरमा चढ़ता है, इसी तरह से बनाया जाता है। ये देखिए बिल्कुल चूरा बनकर तैयार हो गया है और एक कटोरी आटे से जो हमने एक कप आटा लिया था उससे काफ़ी सारा प्रसाद बनकर तैयार हो जाता है। तो ये देखिए हमारा चूरमा तैयार हो रहा है। अब हम इसमें मिलाएंगे शक्कर पूरा। आपके पास गुड़ है तो आप गुड़ को भी बारीक चूरा कर लीजिए, वो मिला सकते हैं। मैं इसमें कच्ची खांड मिलाऊंगी। ये है गोला और बादाम, ड्राई फ्रूट आप डाल सकते हैं, मैं नहीं डाल रही हूँ तो मैं आपको दिखा रही हूँ कि आप ये ऑप्शनल है, आप डाल सकते हैं, इलायची डाल सकते हैं, लेकिन मैं बहुत ही सिंपल प्रसाद बनाती हूँ और ये बहुत टेस्टी लगता है। तो ये देखिए आप इसमें ये मिला सकते हैं। ये कच्ची खांड है, हमारे उत्तर भारत में बहुत आसानी से मिल जाती है। आप किसी भी पंसारी की दुकान से लेंगे तो आपको मिल जाएगी, नहीं तो आप गुड़ डाल सकते हैं, पिसी चीनी डाल सकते हैं। आप बिल्कुल ही परेशान मत होइए, गुड़ डालेंगे तब भी इतना टेस्टी बनेगा, कच्ची खांड डालेंगे तब भी इतना ही टेस्टी बनेगा। अब ये देखिए इसमें इतना सारा घी डाला था, उसके बाद भी ये कितना सूखा सूखा है। तो अब हम इसमें देसी घी डालेंगे। इसको इस तरह से रगड़ेंगे हाथ से, दोनों हथेलियों के बीच से रगड़ते हैं। अब इसमें देसी घी डालेंगे। ये घर का देसी घी है। हमें प्रसाद में कभी भी तेल इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। व्रत भगवान जी शंकर भगवान के व्रत में, प्रसाद में, हनुमान जी महाराज के प्रसाद में देसी घी का ही यूज़ करना चाहिए, तेल नहीं डालना चाहिए। भगवान के प्रसाद को शुद्ध देसी घी से ही बनाना चाहिए। तिल का तेल हो, मूंगफली का तेल हो या रिफाइंड हो, कोई भी चीज़ हो वो नहीं डालनी चाहिए। डालडा घी नहीं डालना चाहिए, शुद्ध देसी घी से ही प्रसाद बनाना चाहिए। तो ये देखिए अब हम इस तरह से छोटे-छोटे लड्डू बनाकर रख लेंगे। बच्चे होते हैं, प्रसाद बांटने के लिए लड्डू की ज़रूरत पड़ती है, तो आप इस तरह से लड्डू बना सकते हैं, नहीं तो आप इस तरह से चूरमा का भोग लगा सकते हैं। तो ये मैं भगवान को भोग लगाने जाऊंगी मंदिर में और ये घर पर भगवान जी का प्रसाद चढ़ाऊंगी। तो ये मैंने आपको दिखाया कि आप शिवजी भगवान का चूरमा भोग प्रसाद कैसे बनाएं। I hope कि आपकी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट्स बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि आप लोग प्रसाद कैसे बनाते हैं। ये प्रसाद आप हनुमान जी महाराज के लिए और शंकर भगवान दोनों के लिए बना सकते हैं। तो आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। टिल then bye bye, जय माता दी।
आप सावन के सोमवार का उद्यापन करना चाहते हैं या सोलह सोमवार के व्रत का उद्यापन करना चाहते हैं तो सवा किलो आटे का इस तरह से प्रसाद बनाकर मंदिर में बांट दीजिए, भगवान पर प्रसाद चढ़ा दीजिए, आपका उद्यापन पूरा हो जाएगा।